हेलो फ्रेंड्स, अभी तक आप ऐसी कई जगहों पे घूम चुके होंगे जिनका नाम आपके जुबान पर रट गया होगा, लेकिन अगर अचानक से इन शहरों के नाम बदल दिए जाएं तो न केवल हमें उन्हें याद करने में दिक्कत होती है, बल्कि बच्चों को भी याद कराना मुश्किल हो जाता है। और अब तो यूपी से लेकर दिल्ली तक और यहाँ तक कि महाराष्ट्र में भी कुछ शहरों के नाम बदल दिए गए हैं। तो अगर आप भी इन जगहों पर घूमने के लिए जा रहे हैं तो जाने से पहले bdle hue naamon के बारे में जान लें। और अगर आप भी इन शहरों के रहने वाले हैं या फिर आपका शहर क्या है, हमें वीडियो के नीचे कमेंट करके अपने शहर का नाम जरूर बताएं। इसमें सबसे पहला नाम है राजपथ से कर्तव्य पथ। 8 सितंबर 2022 को सेंट्रल विस्टा एवेन्यू के उद्घाटन के बाद ही भारत सरकार ने दिल्ली के प्रतिष्ठित राजपथ के नाम को कर्तव्य पथ में बदलने का फैसला कर लिया। सरकार के इस फैसले की कई लोगों ने आलोचना भी की थी। आपको बता दें कि नई दिल्ली परिषद NDMC ने सड़क का नाम बदलने का प्रस्ताव मंजूरी दे दी थी और इसके बाद राजपथ से अब इसका नाम कर्तव्य पथ कर दिया गया है और ये कर्तव्य पथ मार्ग दिल्ली में स्थित है। दूसरा है इलाहाबाद को प्रयागराज करना। उत्तर प्रदेश सरकार ने अक्टूबर 2018 में ही ऐतिहासिक इलाहाबाद का नाम प्रयागराज रख दिया था। रिकॉर्ड के अनुसार शायद आप ये नाम नहीं जानते हो। मैं आपको बता दूं कि 16वीं शताब्दी से पहले इस जगह को प्रयाग के रूप में जाना जाता था, लेकिन फिर से इसका नाम मुगल सम्राट अकबर द्वारा बदल दिया गया, जिन्होंने गंगा और यमुना की प्रवाह के पास एक किला बनवाया और इसका नाम इलाहाबाद रख दिया। लेकिन अब इस इलाहाबाद का नाम प्रयागराज कर दिया गया है। तीसरा है औरंगाबाद से छत्रपति संभाजीनगर। हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने महाराष्ट्र के औरंगाबाद और उस्मानाबाद के नाम छत्रपति संभाजीनगर और धारावी शिव नाम से बदलने की मंजूरी दे दी है। हालांकि मुगल सम्राटों के नामों से शहरों के नाम बदलने पर राजनीति भी गरमाई हुई है। महाराष्ट्र और देश की कई पार्टियां ऐसी है जो सरकार पर मुगल इतिहास को मिटाने की कोशिश करने का आरोप लगा रही है। वैसे बात जो भी हो, लेकिन अगर आप भी महाराष्ट्र के औरंगाबाद जा रहे हैं तो अब इसका नया नाम छत्रपति संभाजीनगर याद कर ले। नाम बदलने की लिस्ट में दिल्ली में राष्ट्रपति भवन के फेमस और विशाल मुगल उद्यानों का नाम बदलकर अमृत उद्यान कर दिया गया है और यह कदम भारत की स्वतंत्रता को 75 साल पूरे होने पर लिया गया था और अब इसका नाम अमृत उद्यान कर दिया गया है। अगला है मुगल सराय से पंडित दीनदयाल उपाध्याय। बता दें कि इस स्टेशन को पहले मुगल सराय के रूप में जाना जाता था। ये स्टेशन ईस्ट इंडिया के समय से काफी ज्यादा फेमस है। पूर्वी भारतीय रेलवे ने कोलकाता को दिल्ली से जोड़ने के लिए इस रेलवे स्टेशन का निर्माण कराया था और मुगल समय से ही पूर्व और उत्तर भारत को जोड़ने वाला रेलवे स्टेशन काफी ज्यादा व्यस्त भी रहता है।
लेकिन अब इस मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन कर दिया गया है। वैसे अगर आप भी इन शहरों के रहने वाले हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं और कमेंट बॉक्स में अपने शहर का नाम भी जरूर लिखें। ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही और अधिक ज्ञानवर्धक और रोचक फैक्ट्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन पे भी प्रेस कर लें।